Hello everyone and once again welcome to digital marketing course by WsCube Tech, myself Umar Taskeer. Guys last के वीडियो में हम लोगों ने समझने की कोशिश करी कि जो हमें कीवर्ड्स सेलेक्ट करने होते हैं या जो हमें कीवर्ड्स की थीमिंग करनी होती है वो एड ग्रुप के अंदर हम किस तरीके से करते हैं और कितनी इंपॉर्टेंट है ये जब हम बात करते हैं एड रिलेवेंसी की, क्वालिटी स्कोर की और हमारे रिलेवेंट एड को दिखने की, ठीक है, और हमारे एड्स के इंप्रेशन होने की। इन सारी चीज़ों में ये चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि जो हमारे कीवर्ड्स हैं वो थीम्ड होने चाहिए। तो कीवर्ड्स के ऊपर हम लोगों ने बात करी है, ठीक है। उससे पहले भी हम लोगों ने देखा है कि किस तरीके से हम लोग कीवर्ड्स की रिसर्च करते हैं। तो हम लोग गूगल कीवर्ड प्लानर को यूज़ करते हैं और उसकी हम लोग रिसर्च करते हैं। एक बार फिर से इसी इंपॉर्टेंट चीज़ को समझते हैं और इस पर्टिकुलर वीडियो, वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि जो अलग-अलग टाइप्स ऑफ कीवर्ड्स होते हैं या कीवर्ड्स मैच टाइप्स होते हैं वो क्या है। मतलब ये नॉर्मल कीवर्ड जो आप सेलेक्ट करके लाते हो इनसे भी एडवांस एक चीज़ है जिनको हम बोलते हैं कीवर्ड मैच टाइप्स। और एक्चुअली जब हम लोग अपने एड ग्रुप के अंदर कीवर्ड्स को रखते हैं तो हम रखते हैं on the basis of keyword match types, ठीक है। तो ये चीज़ को भी हम लोग जल्दी से समझ लेते हैं वो क्या है। तो देखो पहले हम लोग प्रोसेस समझते हैं। प्रोसेस ये है कि यहाँ पर हमारे पास एड ग्रुप होता है, ठीक है। हम अभी कैंपेन को थोड़ा सा इग्नोर करें, मतलब कैंपेन लेवल की सेटिंग्स को थोड़ा सा इग्नोर करें, क्योंकि हम बात थोड़ा सा स्पेसिफिकली कीवर्ड्स और एड्स के ऊपर कर रहे हैं कि यूजर जो है कीवर्ड्स टाइप करेगा या यूजर जो है वो कोई क्वेरी करेगा, उस क्वेरी के बेसिस पर गूगल चेक करेगा कि वो जो हमारा कीवर्ड है, ठीक है, अगर वो मैच करता है, यूजर की क्वेरी से मैच करता है, तो वो कीवर्ड किस एड ग्रुप के अंदर है, उस एड ग्रुप के अंदर कौन-कौन से अलग-अलग एड्स हैं और उन एड्स में से कौन सा एड ट्रिगर होगा, ठीक है, कौन सा एड शो होगा, ठीक है। तो प्रोसेस क्या है? प्रोसेस ये है कि यूजर जो है वो, अ, एक क्वेरी करता है, एक कीवर्ड जो है यूजर टाइप करता है और गूगल क्या करता है उस कीवर्ड को मैच कराता है मेरे एड ग्रुप से कि मेरे किस एड ग्रुप के अंदर ये वाला कीवर्ड प्रेजेंट है। तो अगर वो वाला कीवर्ड जो हमारे एड ग्रुप के अंदर प्रेजेंट है उसकी अगर कुछ इस टाइप से क्वालिटी स्कोर बिडिंग बन रही है कि हमारे ऐड को शो होना चाहिए, ठीक है, एड रैंक बन रही है अगर कि हमारे ऐड को शो होना चाहिए, तो फिर वो चेक करता है कि ये जो कीवर्ड इस पर्टिकुलर एड ग्रुप के अंदर है, ठीक है, ये किस ऐड को दिखाएगा, क्योंकि एक एड ग्रुप के अंदर मल्टीपल एड्स भी तो होते हैं, तो तीन चार जो एड्स दिए हुए हैं वो कौन सा उसके क्लोजेस्ट एड है जो वहां पर शो होगा। ये बेसिकली प्रोसेस होती है। तो जो एड ग्रुप है उसके अंदर हम लोग जैसे समझते हैं कि एक एड ग्रुप के अंदर हम लोग क्या देखते हैं कि मल्टीपल कीवर्ड्स हैं। तो फिर से मैं यहाँ पर बनाने की कोशिश करता हूँ, मल्टीपल कीवर्ड्स क्या हो सकते हैं? मल्टीपल कीवर्ड्स हो सकते हैं Digital Marketing कोर्स, और दूसरा जो हमारा कीवर्ड्स हो सकता है वो हो सकता है ऑनलाइन मार्केटिंग कोर्स, ठीक है, ऑनलाइन मार्केटिंग कोर्स। और जो तीसरा हमारा कीवर्ड हो सकता है वो हो सकता है, आ, बेस्ट Digital Marketing कोर्स, ये हो सकता है। चौथा हमारा हो सकता है best online marketing course, best online marketing course. तो ये जो हम लोग कीवर्ड्स लेकर आते हैं ये क्या करेंगे, ये कीवर्ड्स जो इसके अंदर अलग-अलग एड्स होंगे, इसी एड ग्रुप के लेवल पे जो अलग-अलग एड्स होंगे वो मैं यहाँ से निकालता हूँ एक बार आपके लिए, ठीक है। तो मैं यहाँ टाइप करता हूँ Digital Marketing कोर्स, तो मैं यहाँ से एक्चुअली एड्स वो कॉपी करना चाह रहा हूँ, ठीक है। तो लेट्स सी, फॉर एग्जांपल ये वो ऐड है, मैं इसी को ऐसे कॉपी कर देता हूँ कि एक ऐड ये है हमारा, मैं इसको कॉपी करता हूँ और यहाँ हम लोग आते हैं और इसको मैं यहाँ पेस्ट करता हूँ, ठीक है। ये एक स्पेसिफिक ऐड है, ठीक है, ये एक स्पेसिफिक ऐड है। इसी तरीके से ये एक दूसरा भी ऐड है जो इसी, आ, जो है एड ग्रुप के अंदर है। तो ये वाला फॉर एग्जांपल यहाँ पर कोई यूज़र है, ठीक है, और यूज़र ने कोई क्वेरी करी, यूज़र कोई क्वेरी करता है और वो जो क्वेरी है वो इससे मैच करती है, ठीक है, Digital Marketing कोर्स जो क्वेरी है वो यूज़र करता है Digital Marketing कोर्स, तो वो क्वेरी इससे मैच कर रही है, ठीक है, Digital Marketing कोर्स इस वाले कीवर्ड से मैच कर रही है, ठीक है, और सारी चीज़ें सही है, हमारा क्वालिटी स्कोर अच्छा है, मतलब हमने सारी चीज़ें ठीक कर रखी हैं, हमारा क्वालिटी स्कोर अच्छा है, मतलब हमारा ऐड एलिजिबल है शो करने के लिए, हमारा ऐड शो हो सकता है, ठीक है। तो कौन सा ऐड शो होगा ये कैसे चेक करता होता है, ये गूगल डिसाइड करता है कि इस वाले कीवर्ड के जो सबसे क्लोज जो ऐड है वो कौन सा है। वो ऐड ये भी हो सकता है और वो ऐड ये भी हो सकता है। जो भी ऐड इस पर्टिकुलर कीवर्ड के सबसे क्लोज होगा वो वाला ऐड हमारा ट्रिगर हो जाएगा, उस वाले का ऐड के हमारे इंप्रेशंस हो जाएंगे। और फिर क्या करेंगे, यूजर जो हैं वो उस ऐड के जो इंप्रेशंस हुए हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे और फिर हमारी वेबसाइट के ऊपर जाएंगे और वहाँ पर भी फर्दर कन्वर्जन कर सकते हैं। तो ये एक्चुअली प्रोसेस होती है। बट इस बात को थोड़ा सा हम लोग इस तरीके से समझने की कोशिश करते हैं कि अगर यूजर क्वेरी कर देता है फ्री Digital Marketing कोर्स, तो क्या हमारा ऐड दिख सकता है या नहीं दिख सकता है, इसको हम लोग समझते हैं। यूजर ने क्वेरी करी फ्री Digital Marketing कोर्स, तो इन दोनों में से क्या कोई हमारा ऐड दिख सकता है या नहीं दिख सकता है। तो वही बेसिक्स हैं, लॉजिक्स वही हैं कि सबसे पहले गूगल क्या चेक करेगा कि ये वाला कीवर्ड किस वाले एड ग्रुप के अंदर है, ठीक है। तो हम देखते हैं तो ये वाला कीवर्ड कोई भी, अ, जो है एड ग्रुप के अंदर एग्जैक्ट ये वाला कीवर्ड नहीं है, बट इससे मिलते जुलते कीवर्ड्स हैं। तो मिलते जुलते जो कीवर्ड्स होते हैं, जैसे ये फ्री Digital Marketing कोर्स है और यहाँ पर हम देख रहे हैं Digital Marketing कोर्स है, तो मे बी चांसेस हो सकता है, मतलब अगर यूजर ने फ्री Digital Marketing कोर्स समझा, लिखा, यहाँ पर टाइप किया, तब भी गूगल ये समझ सकता है कि इसके क्लोज ये वाला कीवर्ड है Digital Marketing कोर्स, और फिर यहाँ से कोई ना कोई वो ऐड ट्रिगर करा सकता है। तो प्रॉब्लम है। देखो प्रॉब्लम क्या हुई, प्रॉब्लम ये हुई कि इससे मिलते जुलते भी जो कीवर्ड्स हैं वो शो हो सकते हैं, तो हमें इस चीज़ को अवॉइड करना है। या क्या सारे ही केसेस में ऐसी चीज़ें रहेंगी? तो ये सारी चीज़ों का जो आंसर है वो है मैच टाइप। तो यहाँ पर आप लोग देखो कि जब हम लोग यहाँ पर मैं कैंपेन, एक नया कैंपेन आपके सामने क्रिएट करता हूँ तो आपको और अच्छी तरीके से समझ में आएगा कि जिस वक्त हम कीवर्ड्स एंटर करने कर रहे होते हैं उस वक्त हमारे पास ऑप्शन होता है कि हम किस टाइप के कीवर्ड्स एंटर करें, ठीक है, किस टाइप के हम कीवर्ड्स एंटर करें। तो ऐसी जो प्रॉब्लम्स क्रिएट हो रही हैं, ऐसी प्रॉब्लम जहां पर फ्री Digital Marketing कोर्स के ऊपर हमारा ऐड दिख सकता है या इसके क्लोज वेरिएंट के ऊपर, मतलब यहाँ पर ये वाला हमारा, अ, कीवर्ड है बट इसका अगर कोई यहाँ पर क्वेरी क्लोज वेरिएंट की क्वेरी हो रही है तो भी वो इसको मैच करा के हमारा ऐड शो कर सकता है। तो अगर ये चीज़ है तो इस चीज़ को हम किस तरीके से समझते हैं, किस तरीके से अवॉइड करते हैं, किस तरीके से हम इसको कंट्रोल करते हैं, उसका जो आंसर है वो है कीवर्ड मैच टाइप, ठीक है।
तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि कीवर्ड मैच टाइप्स हमें जब हम यहाँ पर अपना कैंपेन क्रिएट करेंगे, मैं सर्च कैंपेन क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है, और सर्च कैंपेन क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू करते हैं, ठीक है। जैसे ही हम लोग सर्च कैंपेन को क्रिएट करने के बाद हम लोग यहाँ पर कंटिन्यू करेंगे, मतलब हम नया कैंपेन क्रिएट करेंगे, ठीक है, और नया कैंपेन के बाद क्रिएट करने के बाद हम लोग उसके जो एड सेट है या एड ग्रुप है वहाँ पर जब हम लोग कीवर्ड्स एंटर करेंगे तब वो हमें ऑप्शन देता है कि आप कीवर्ड टाइप्स के हिसाब से एंटर करना चाहते हैं या नॉर्मल जो आप कीवर्ड्स रिसर्च करके लाए हैं उनको आप एंटर करना चाहते हैं। तो एक बार के लिए मैं यहाँ मैनुअल सीपीसी इसको कर देता हूँ, हम लोग फर्दर सेव एंड कंटिन्यू, यहाँ बजट के बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते, तो एक बार के लिए मैं बजट एंटर कर देता हूँ और उसके बाद मैं यहाँ पर कर देता हूँ सेव एंड कंटिन्यू, ठीक है। जैसे ही मैं यहाँ पर सेव एंड कंटिन्यू करूँगा आप देखोगे कि जो हम लोग एड सेट वाला लेवल है वहाँ पर हम लोग आ जाते हैं, ठीक है। तो ये जो कैंपेन वाला लेवल है उसके बाद हम लोग एड सेट या एड ग्रुप वाले लेवल पर आ जाते हैं। यहाँ मैं बिड रख देता हूँ पंद्रह रुपये, जिसकी हम लोग बात कर रहे थे अभी। हम लोगों ने जब क्वालिटी स्कोर ये सारी चीज़ समझी, एड रैंक समझी, तो हमने समझा था कि हम जो है हर स्पेसिफिक कीवर्ड्स के आगे बिड रखते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी डिफ़ॉल्ट बिड है वो फिफ्टीन रुपीज़ जैसे मैंने रख दी या टेन रुपीज़ रख दी, तो ये सारे ही कीवर्ड्स के ऊपर जो है वो लागू हो जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पर देखो एंटर कीवर्ड्स मैनुअली, तो अब मैं यहाँ पर अगर एंटर करता हूँ digital marketing, okay, digital marketing course, right. तो अब यहाँ पर देखो, यहाँ पर नीचे नीचे आपको दिख रहा है कि अगर आप नॉर्मली ऐसे कीवर्ड एंटर कर देते हो ऐसे, तो ये जाएगा कीवर्ड के ब्रॉड मैच में। और फिर दूसरा, अगर हम इस टाइप से, मतलब जो हमारा Digital Marketing कोर्स कीवर्ड है, अगर मैं इसके आसपास इस तरीके से यूज़ करता हूँ, ठीक है, इस तरीके से यूज़ करता हूँ, तो ये जाएगा फ्रेज मैच में, ठीक है। इसी तरीके से अगर मैं यहाँ प्लस और प्लस यहाँ यूज़ करता हूँ तो ये जाएगा दोस्तों हमारे ब्रॉड मैच मॉडिफायर में। और अगर इसी तरीके से मैं अपने कीवर्ड के आसपास, जो हमारा कीवर्ड है Digital Marketing कोर्स, इसके आसपास मैं ये स्क्वायर ब्रैकेट्स लगा देता हूँ, तो ये जाएगा एग्जैक्ट मैच में। तो इस कीवर्ड, ये कीवर्ड का जो टाइप है अब हो गया एग्जैक्ट मैच। तो ये चार अलग-अलग तरीके की कीवर्ड टाइप्स क्या हैं? हम तो सीधे-सीधे ये चाहते हैं कि कोई बंदा अगर Digital Marketing कोर्स टाइप करे तो हमारा ऐड दिख जाए, बट there are chances कि उसके क्लोज वेरिएशंस के ऊपर भी ऐड दिख जाए, ऐड दिखता है। तो इन्हीं सारी चीज़ों को समझने के लिए हमें इस चीज़ को समझना पड़ता है कि आखिर जो अलग-अलग keyword match types हैं, ये अलग-अलग keyword match types क्या हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, आ, ये जो चार तरीके के keyword match types होते हैं वो होते हैं ब्रॉड मैच, और उसके बाद वो होता है ब्रॉड मैच मॉडिफायर, ठीक है, तीसरा होता है फ्रेज मैच और चौथा होता है एग्जैक्ट मैच। ये चार तरीके कीवर्ड्स होते हैं। और अगर मैं कुछ नहीं लिख रहा हूँ, जैसे नॉर्मली अगर मैं इस टाइप से लिख रहा हूँ, अगर मैंने इस टाइप से अपना कीवर्ड एंटर किया कि मैं इस कीवर्ड के ऊपर बिडिंग कर रहा हूँ, तो ये काउंट होता है ब्रॉड मैच में। अब ब्रॉड मैच अगर आप कीवर्ड रखते हो तो क्या होता है, देखो जैसे आपने कीवर्ड लिया, जो एग्जाम्पल है वो लिया वुमेन्स हैट, आप इस कीवर्ड के ऊपर बिडिंग कर रहे हो, तो इन दैट केस इससे बहुत ज़्यादा मिलते जुलते जो कीवर्ड्स हैं उन पे भी आपका ऐड शो हो जाएगा। जैसे कोई बाई लेडीज हैट।
टाइप करता है और अगर आप एलिजिबल हो, शो करने के लिए आप एलिजिबल हो, ठीक है, आपकी एड रैंक वगैरह अच्छी है, तो आपका एड जो है वो शो हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या लिखा हुआ, इंक्लूड मिस स्पेलिंग्स, अगर कोई गलती होती है, सिनोनिम्स क्लोज, जैसे वुमेन का सिनोनिम होता है हैट, सॉरी लेडीज, तो अगर वुमेन्स हैट कोई यहाँ पर कीवर्ड जो है आप इसके ऊपर बिडिंग कर रहे हो और कोई जो यूजर है वो वुमेन्स हैट की जगह वो लेडीज हैट टाइप करता है, क्योंकि वुमेन्स का जो क्लोज वेरिएशन है या हम कहें जो सिनोनिम है वो लेडीज है, तो उस पर भी आपका ऐड दिख सकता है, ठीक है। ये ब्रॉड मैच है। तो ब्रॉड मैच जैसे नाम से पता चल रहा है ब्रॉड, तो अगर आप कोई कीवर्ड जिसके ऊपर बिडिंग कर रहे हैं उससे काफी कुछ मिलता जुलता synonyms, miss spellings, closed variations, relation, relative variations जो हैं, रिलेवेंट वेरिएशंस हैं, वो अगर यहाँ पर टाइप होते हैं तो आपका ऐड दिख सकता है। Second is broad match modifier. अब ब्रॉड मैच मॉडिफायर में हम लोग क्या करते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर वो जो है वो सेलेक्ट किया वुमेन्स हैट, ठीक है, हम इस कीवर्ड के ऊपर बिडिंग कर रहे हैं, हमारा जो कीवर्ड है जिसके ऊपर हम बिडिंग कर रहे हैं, मैं यहाँ ले लेता हूँ ये एग्जाम्पल, जैसे हमारा जो कीवर्ड है जिसके ऊपर हम बिडिंग कर रहे हैं वो कीवर्ड है हमारा वुमेन्स, वुमेन्स हैट। अगर मैं इस कीवर्ड के ऊपर बिडिंग कर रहा हूँ और अगर मैं इस कीवर्ड के आगे, जैसे ये वुमेन है, वुमेन के आगे मैं प्लस लगा देता हूँ और हैट के आगे मैं प्लस लगा देता हूँ, इसका मतलब यह है कि यूजर की क्वेरी में वुमेन और हैट दोनों होने ही चाहिए। ये कंपलसरी है कि यूजर की क्वेरी में वुमेन्स और हैट होनी चाहिए। अगर यूजर की क्वेरी में वुमेन्स और हैट नहीं है तो हमारा ऐड नहीं दिखेगा, ठीक है। बट यहाँ पर क्या था, जब हमने ब्रॉड मैच लिया था तो ब्रॉड मैच के केस में वुमेन्स हैट जो हमारा कीवर्ड है जिसके ऊपर हम बिडिंग कर रहे हैं, तो वो लेडीज हैट पे भी हमारा ऐड शो कर जा रहा था क्योंकि उससे रिलेट करता है। बट इस केस में क्या लेडीज हैट पे शो करेगा? नहीं करेगा। अगर यहाँ पर आप देखो तो लेडीज हैट पे नहीं शो करेगा, बट किस पे शो करेगा? हैट्स फॉर वुमेन पे शो करेगा, क्योंकि अब यूजर की क्वेरी में वुमेन और हैट्स दोनों ही आने चाहिए। तो वुमेन भी आ रहा है और हैट भी आ रहा है, ठीक है। जो यहाँ पर हमने प्लस लगा दिया कीवर्ड के आगे, तो उस अपने पूरे कीवर्ड में जिन भी वर्ड्स के आगे हम लोग प्लस को यूज कर लेंगे वो यूजर की क्वेरी में होना 100% कंपल्शन है। किस ऑर्डर में है इससे मतलब नहीं है, हैट्स फॉर वुमेन हो सकता है, वुमेन हैट्स हो सकता है, वो होने चाहिए, बट किस ऑर्डर में आगे पीछे वो नहीं, ठीक है। तो हम जब अपने जो आ, हमारी सर्च, जो हमारी सर्चेज हो रही हैं हमारे कीवर्ड्स के रिलेवेंट, जब हम उनको और ज़्यादा कंट्रोल करना चाहते हैं तो हम इस टाइप से ब्रॉड मैच मॉडिफायर यूज़ करते हैं। उसी तरीके से फ्रेज मैच। अब फ्रेज मैच में हम कीवर्ड के आगे पीछे इस टाइप से यूज़ करते हैं, जैसे मैंने यूज़ किया वुमेन्स हैट, ठीक है, इस तरीके से हम यूज़ करते हैं। तो इसका मतलब ये है कि exact women's hat, exact women's hat user की क्वेरी में होना चाहिए और इसके आगे या पीछे कुछ हो सकता है, मतलब ये हैट वुमेन नहीं हो सकता।
ठीक है, हैट वुमेन अगर यूजर सर्च कर रहा है तो ऐड नहीं दिखेगा, बट इस वाले केस में अगर हैट वुमेन कर रहा है ब्रॉड मैच मॉडिफायर में तो दिख जाएगा, बट यहाँ नहीं दिखेगा। यहाँ क्या होना चाहिए, यहाँ वुमेन्स हैट ही होना चाहिए। इसके आगे पीछे कुछ हो सकता है बट ये फ्रेज एग्जैक्ट होना चाहिए। यहाँ बाई भी हो सकता है, ठीक है, बाई वुमेन्स हैट हो सकता है, तो आपका ऐड दिख जाएगा। उसी तरीके से चौथा जो है दैट इज एग्जैक्ट मैच. हम लोग चौथे पे आते हैं। चौथा is exact match. Exact match जैसे नाम से पता चला एग्जैक्ट वैसे ही होना चाहिए तभी। तो जैसे आपने कीवर्ड सेलेक्ट किया वुमेन्स हैट, ओके, आपने कीवर्ड सेलेक्ट किया वुमेन्स हैट, ठीक है, तो जब कोई यूजर वुमेन हैट टाइप करेगा तभी ऐड दिखेगा। अगर वो लेडीज हैट टाइप कर रहा है तभी ऐड नहीं दिखेगा। अगर वो hat for womens, hat for womens type कर रहा है तब भी ऐड नहीं दिखेगा, ठीक है। Hat for, hat for ladies अगर वो टाइप कर रहा है तब भी नहीं दिखेगा। तो अगर हम जो है और ज़्यादा कंट्रोल चाहते हैं, ठीक है, और ज़्यादा कंट्रोल चाहते हैं कि हम किस टाइप के कीवर्ड्स के ऊपर हम अपना ऐड दिखाना चाहें, हम बहुत रिजिड हैं, हम बहुत रिजिड हैं अपने डिसीजन में कि नहीं भाई अगर कोई एग्जैक्ट वुमेन्स हैट टाइप करेगा तभी हमारा ऐड दिखाओ, वरना हमारा ऐड मत दिखाओ। तो अब ये चीज़ अगर आपको चाहिए, आपको लगता है कि नहीं मैं अपने कीवर्ड को लेकर बिल्कुल रिजिड हूँ, मुझे इसी कीवर्ड के ऊपर चाहिए, तो फिर हम एग्जैक्ट मैच के लिए जाते हैं। ब्रॉड मैच जनरली बहुत सारी क्वेरीज जो है उनको बना देता है, मतलब ब्रॉड मैच के ऊपर जो है, क्योंकि ब्रॉड मैच थोड़ा सा वाइड होता है। अगर हम ब्रॉड मैच, जैसे मैंने लिया फ्लैट्स इन दिल्ली, ठीक है, फ्लैट्स इन दिल्ली, तो कोई सर्च कर रहा है flats for rent in Delhi, और कोई सर्च कर रहा है आम्रपाली फ्लैट्स इन दिल्ली, कोई सर्च कर रहा है न्यू फ्लैट्स इन दिल्ली, कोई कर, कर रहा है flats for rent in Delhi, फिर कोई कर रहा है second hand flats in Delhi, कोई कर रहा है flats under 25 lakhs in Delhi. तो सभी पे हमारा जो है वो ऐड दिखेगा। बट अगर हम केवल फ्लैट्स बेच रहे हैं और नॉर्मली रेंट के लिए भी नहीं दे रहे हैं, तो उन सारे कीवर्ड्स के ऊपर जो हमारा अगर ऐड दिख रहा है तो क्या वो रिलेवेंट है? नहीं रिलेवेंट है। तो हम कोशिश करते हैं, सही तरीका यही है कि हम बहुत ज़्यादा ब्रॉड कीवर्ड्स की तरफ मत जाएं, हम या तो ब्रॉड मैच मॉडिफायर्स को यूज़ करें या जो है हम लोग इसको यूज़ करें जो हमारा ये वाला होता है, ये जिसमें हम डबल कोट्स लगाते हैं, जो हमारा फ्रेज मैच कीवर्ड्स है, इसको हम यूज़ करें। एग्जैक्ट मैच में आप देखोगे कि एग्जैक्ट वही कोई टाइप करेगा तभी जो है आपका ऐड शो होगा, वरना आपका ऐड नहीं शो होगा। तो एग्जैक्ट में क्या होता है कि आपके जो इंप्रेशंस हैं, इंप्रेशंस के जो चांसेस हैं वो कम हो जाते हैं, क्योंकि एग्जैक्ट वो लोग कितना सर्च कर रहे हैं तो आपका ऐड दिखेगा, ठीक है। और आपके कॉम्पिटिटर में भी अगर लोग जो है एग्जैक्ट मैच पे बिडिंग कर रहे हैं तो आपके लिए सिचुएशंस थोड़ी सी टफ हो जाती हैं। तो ये चीज़ होती है हमारी। तो कीवर्ड्स को जब हम लोग यहाँ पर अपने कीवर्ड्स को एंटर करेंगे, जैसे मैंने वॉक थ्रू में आपको बताया था, यहाँ पर जब हम लोग अपने कीवर्ड्स को एंटर करेंगे तो हम इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, तब हम लोग इस चीज़ को यूज़ कर सकते हैं। और कोशिश करनी है कि अगर आप एक एड ग्रुप में ब्रॉड मैच यूज़ कर रहे हैं तो उस एड ग्रुप में आपको केवल और केवल ब्रॉड मैच यूज़ करना है। आपको ये नहीं करना है कि ब्रॉड मैच और ब्रॉड मैच मॉडिफायर एक साथ यूज़ करना है, ये नहीं करना है। या तो ब्रॉड मैच को यूज़ करो एक कीवर्ड के अंदर, या एक एड ग्रुप के अंदर बेसिकली, ठीक है, ब्रॉड मैच कीवर्ड्स को यूज करो, या आप क्या करो कि ब्रॉड मैच मॉडिफायर और फ्रेज मैच को मिला के आप दूसरे एड ग्रुप में यूज कर सकते हो, ठीक है। बट कोशिश ये नहीं करनी है आपको कि आप ब्रॉड मैच के साथ किसी और को यूज करो, फिर तो प्रॉब्लम क्रिएट हो जाएगी ना। ब्रॉड मैच भी आप कर रहे हो और साथ ही साथ आप बोल रहे हो कि इसको जो है कुछ कंट्रोल भी चाहिए, ठीक है, मतलब ब्रॉड मैच मॉडिफायर भी कर रहे हो, तो ये चीज़ गड़बड़ करने वाली है। उसके लिए फिर आपको दूसरा जो है वो एड ग्रुप बनाना पड़ेगा या दूसरे एड ग्रुप में उस चीज़ को टेस्ट करना पड़ेगा। मतलब एक ही कीवर्ड ब्रॉड मैच और ब्रॉड मैच मॉडिफायर में नहीं हो सकता। बात क्लियर हुई? तो दोस्तों इस पर्टिकुलर वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ आपको कॉन्सेप्ट समझ में आया होगा कि कीवर्ड्स नॉर्मल नहीं होते हैं, कीवर्ड्स के टाइप्स भी होते हैं और हमें और अच्छा कंट्रोल प्रोवाइड करते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टिल then good bye.